अब हम आपको दिखाने जा रहे है हमारा नया आविशकार जो है ड्राउजिनेस डिटेक्शन सिस्टेम यानि अगर गाड़ी चलाते समय ड्राइवर सो जाता है या उसे नीन आने लगती अगर जपकिया लेने लगता है तो यह हमारा उपकरंड ड्राइवर को साउधान करता ह इस उसके लिए बज़र बजाता है ठीक है आएए देखते हैं इस सिस्टेम में कॉम्पोनेंट्स क्या क्या है जरख कैमेरा नजदिक लाइए यह इसका कंप्यूटिंग मॉड्यूल है यह इसका लाइट सेंसिटिव कैमेरा है यह दिन में और रात में भी इमेज कैप्चर क सकता है यहां पर इसका speaker लगाया हुआ है speaker और computing unit एक दूसरे से Bluetooth के जरीए बात करते हैं यह लगा है charger module charger module से हम power देते हैं computing unit को और power देते हैं Bluetooth speaker को भी तो यह चोटा सा इसका setup है मैं आपको यह जानकरी देना चाहूंगा कि फिल्हाल ये एक नया प्रॉडक्ट है इसमें तपनिकी सुदार होते रहेंगे इसका स्वरूप बदलता रहेगा मगर इसके पीछे जो कल्पना है वो ऐसे ही रहेगी तो आईए अब देखते कि हम ये सचुछ पर कैसे काम करता है इसे देखना चाहेंगे तो अब मैं ड्राइविंग के पोजिशन में आ जाता हूं यह मैं स्टेंडर्ड ड्राइविंग पोजिशन में आ गया अब मैं सामने देख रहा हूँ यह उपकरण इस तरह से हमने गाड़ी में लगाया है कि गाड़ी चलाते हुए मुझे इस उपकरण की वज़े से कोई बाधा नहीं आएगी और यह फिर भी मेरा चेहरा ठीक से हमेषा नींद नाने लग गए हमेशा नीद आने की स्टेज यह होती है कि एकदम सेада मीस होता नहीं है उस पे पहले थोड़ा ड्रावजिनेस आ जाता है उसे थोड़ी सी जबखिया आने लगती है और फिर गारी नींद उसे आ सकती है है फिर गाड़ी चलाते है तो आईज नियुक में इसी चीज को सिमूलेशन करते हैं। अब मैं दीरे दीरे अपनी आखे Bंद कर रहा हूँ और बीज बीच क में खोल रहा हूँ। अब मेरी आखे जय्यादा देर के लिए बंद हो रही है। और अब मेरी आखे बिल्पुली बंद होगी है। कि अभी आपको सुनाई दे रहा है कि यहां पर एक जोरदार बीपिंग की आवाज आ रही है वह इसलिए आ रही है क्योंकि कैमेरे ने इमेज को देख लिया है कंप्यूटिंग उनिट ने यह समझ लिया कि मैं सो रहा था गाड़ी चलाते हुए और इसने जोर जोर से आवाज करके मुझे मीन से जगा दिया है तो मेरा यह मानना है कि सुरक्षा के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण आविशकार है और हाला कि ऐसी टेकनोलोजी विदेशों में महिंगी गाडियों में पाई जाती है लेकिन अस्ती इंफोटेक की तरफ से यह टेकनोलोजी हम किसी भी ग मेरा यही आप से कहना होगा कि अगर आप सुरक्षा की तरफ बहुत ध्यान देते हैं गाड़ी तो आप अपनी गाड़ी में इस तरह के सिस्टिन जरूर लगाएं इसमें हम लगातार सुदार कर रहे हैं मगर अभी भी यह जिस हालत में है इस हालत में यह कई लोगों की जा अटाल सकता है दन्यवाद